ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यो वाचिंग रस्ल चैटर्स और मुझे लगता है कि आप लोग को यह वाली बात जरूर जान लेनी चाहिए तो देर इस बात की शुरू करते हैं अब जैसे कि आप लोग जानते हैं कि सूपर शुडाउन के में इवेंट पर मैं सेखने को मिलता है जो की था देड मैं अंडर्टेकर वर्सिस गोल्डवक के बीच मैंने आपको यह भी बताया था कि कैसे दोनों सूपर स्टार्स एक दूसरे से नाखुश हैं और सूपर शुडाउन के खत्म होने के बाद गोरिला पोजिशन पर जाकर मलब कि वहां पर जहां पर सूपर स्टार्स अपने एंट्रेंस के लिए रेडी होते हैं वहां प लगने भी वहां पर कुछ बॉच मूव किये था तो दोनों सूपर स्टार मैच में एक दूसरे की परफॉर्मेंस से जरा भी खुश नहीं थे और दोनों की दोनों सूपर स्टार जब लड़ रहे थे वहां पर तो आउट आप करेक्टर जा चुके थे जैसे की कुछ बाते स सामने आ रही हैं तो ऐसे में जो गर्मा गर्मी हो काफी जदा बैक से स्पैल गई थी इस मैच के नतीजे के बाद उसी समय वहां पर हमें ब्रॉक लेशन का इसमें रोल देखनी को मिलता है और जो रिपोर्ट से यहां पर यह कहती है कि इन सभी चीज़ों के बाद अंडर ट अंडर टेगर काफी जदा नाखुष थे उस समय को डवलोबली से ही शायद खुष नहीं होंगे तो फिर शायद इसलिए आपर ब्रॉक लेशन को यही ठीक लगाऊगा कि अगर अंडर टेगर मेरे साथ चले तो शायद वो उनके लिए बैटर रोग और शायद वोच पर अंडर टेगर के स्टीक तूट गई थी हाला कि इसके बाद आखर आपको ऐसा लग रहा है कि ब्रॉक लेशन और अंडर टेगर की काफी तगड़ी वाली दुश्मनी है तो ऐसा यहां पर बिल्कुल भी नहीं है ब्रॉक लेशन अगर किसी सूपरस्टार के सामने किसी ब स्टार्स में से हैं जो की काफी जाधा बैक्सेज किसी से भी कम बोलते हैं उन्हीं सिर्फ अपने काम से मतलब होता है जैसा हमें डव डवुवी के तेलेविजन पर देखने को मिलता है कहीं ने कई उनका जो रियल लाइफ में करेक्टर है वो बी उस से सिमिलर है याला कि प से दिखा देता है कि वो भी एक नॉर्मली बंदे कहने को तो वो बीस्ट है लेकिन अगर ऐसी को चीज करने की बारी आ जाए तो फिर ब्रॉक लेस्टर ऐसे में भी पीछे नहीं एटते तो आई होप आपको वीड़ अच्छी लेगी होगी तो लाइक किये विना तो कहीं मैं जाना कमेंट करके आप लोगोजे अपनी थौट्स बताना कि आप क्या क्या सोचना है ब्रॉक लेस्टर एंड अंडर्टेकर की दोस्ती के बारे में इसके लाव वीड़ अच्छी लेगी तो लाइक तो आप लोग करीद होगे साथी साथ आप लोग कर लें है चैनल को सब्स